हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे नाश्ते की रेसिपी। ये नाश्ता कच्चे आलू से बनाया है। बहुत ही स्वादिष्ट, एकदम कुरकुरा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। हल्की फुल्की भूख में आप इसे बना के खा सकते हैं। गर्मी की छुट्टियों में बच्चे अक्सर डिमांड करते हैं अलग अलग तरह के नाश्ते में, तो ऐसे में अगर आपको कुछ समझ ना आए तो आप ये नाश्ता ज़रूर बनाएँ। झटपट से बनके तैयार हो जाने वाला नाश्ता है, इसे बनाने में कोई झंझट नहीं है। आप इसे एक बार बना के एक हफ्ते तक फ्रिज में रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे आप इसे तल के बच्चों को या फिर नाश्ते में सर्व करिए। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं। यहाँ पे लिया है दो कच्चे आलू। इसके छिलके को छील के इसे पानी से धो के साफ कर लेंगे। अब हम इसे कद्दूकस करेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, हम इसके लच्छे बनाएंगे। मोटे लच्छे भी नहीं रखना है, मीडियम लच्छे बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से अच्छे से सारे आलू को हमने ये देखिए कद्दूकस कर लिया है। अब दो से तीन बार इसे पानी से साफ करेंगे, जिससे कि आलू का सारा स्टार्च ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए, दो से तीन बार धोने के बाद ये आलू एकदम साफ हो गया है। ये देखिए, पानी एकदम साफ है। तो अब हम इसे पानी में से निकाल के अच्छे से पानी निचोड़ देंगे। और ये देखिए, सारे आलू के ये देखिए लच्छे पानी में से अच्छे से निचोड़ के हमने साफ कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे आधा टेबलस्पून राई, आधा टेबलस्पून जीरा। ये दोनों चीज़ें जब अच्छे से भुन जाए तो इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च छोटे टुकड़ों में कटा हुआ, इसे भुनेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चौथाई कप धनिया पत्ता छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम इसे मिक्स करते हुए भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी, दो कप पानी डालेंगे और गैस का फ्लेम इस समय हाई रखेंगे। पानी को गर्म होने देंगे। स्पैचुला एक बार चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे पानी गर्म हो चुका है। सारे आलू अब हम पानी में डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। नमक इसी समय डालेंगे, बाद में नहीं ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार। और आलू को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ 50 परसेंट इसको कुक करेंगे, इसलिए गैस का फ्लेम हाई रखा है। हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक हम इसे पका लेंगे। तो गैस का फ्लेम हाई रखा है और बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है इसे पकने में, क्योंकि हमने इसके बहुत ही पतले पतले लच्छे काटे हैं। और ये देखिए अब ये कुक हो गया है, बहुत ज़्यादा मैंने इसे नहीं गलाया है। अब इस समय गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे एक कप सूजी। सूजी को लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पूरे प्रोसेस में गैस का फ्लेम लो रखना है जब तक हम इसे मिक्स करेंगे। बहुत ही आराम से ये मिक्स हो जाएगा। ये देखिए सूजी तुरंत ही सारा पानी सोख चुकी है। ये देखिए गाढ़ा हो गया है डो जैसा। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और आधे मिनट तक इसे और मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे दो मिनट तक इसी तरह से ढक के रखेंगे ताकि भाप में ये और भी अच्छे से सेट हो जाए। दो मिनट तक ये देखिए ढक के रखने के बाद अब हम इसे वापस से मिक्स कर लेते हैं। अभी ये बहुत गर्म है और अच्छे से ये देखिए सेट हो गया है। भाप में सूजी और भी ज़्यादा फूल चुकी है। गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया था, तब इसे ढका था। अब हम इसे किसी भी ट्रे या प्लेट में सेट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे ली है, इसे तेल से ग्रीस कर लिया है। अब किसी चमचे पर पीछे की तरफ से उस पर भी तेल या घी लगा के चिकना कर ले और दबाते हुए पूरे में सेट कर ले। अच्छे से दबाते हुए सेट करना है। ये देखिए अब हम इसे ठंडा होने देंगे। आधे घंटे में ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा और ये सेट हो जाएगा। इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे आधे घंटे के बाद ये अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम इसे कट करेंगे। बहुत ही आसानी से ये कट हो जाएगा। ये देखिए एकदम सॉफ्ट है और मैं इसे ट्रायंगल शेप में कट करूँगी। आप इस नाश्ते को एक बार बना के कट करके फ्रिज में रख लीजिए और जब भी आपका इसे खाने का मन करे तो इसे तल लीजिए। बहुत ही बढ़िया नाश्ता है और इसे बनाने में कोई भी झंझट नहीं है और इसे कोई भी एक बार में ही बना लेगा, ये ख़राब नहीं होता है। अब मैं इसे इस तरह से ट्रायंगल शेप में कट कर रही हूँ। एक एक करके हम यहाँ पे सारे कट कर लेंगे। मैं यहाँ पे आधा ही कट करूँगी, आधा फ्रिज में रख दूँगी, बाद में इसे बनाऊँगी।
तो यहाँ पे एक एक करके हमने कट कर लिया है। तो जितना कट किया है उसे हम तेल में फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए तेल यहाँ पे गर्म हो चुका है और एक एक करके ये नाश्ता तेल में डालेंगे। एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे, नहीं तो ये तेल का जो टेम्परेचर है वो एकदम ठंडा हो जाएगा और ये तेल में बिखर जाएगा। तो अब ये एक तरफ से सिक चुका है, गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे पलट लेंगे। अलट पलट के दोनों तरफ से हम इसे लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसे फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से सिक जाए। अब ये अच्छे से सिक चुके हैं तो इसे तेल में से निकाल लेते हैं। आप इसका कलर देख रहे हैं कितना बढ़िया आया है। खाने में बहुत ही कुरकुरा होता है ये। एक बैच बना लिया है, एक और बैच बना लेते हैं। दो बैच में मैंने जितना कट किया है वो सारे फ्राई हो जाएंगे। तेल में ये नाश्ता डालने के बाद इसे एक तरफ से सिकने देंगे। जब ये एक तरफ से सिक जाए तो इसे पलट के सेकेंगे। अलट पलट के दोनों तरफ से हमने इसे लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाने तक सेक लिया है। बहुत ही बढ़िया नाश्ता बना है। ये देखिए, इसे भी निकाल लेते हैं तेल में से। एकदम कुरकुरा है, कच्चे आलू से बनाया है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है, एकदम टेस्टी, एकदम नया स्नैक्स है ये। आप इसे किसी भी समय बना के खा सकते हैं। अपने घर पे बनाइए और बच्चों को खिलाइए, उन्हें ज़रूर पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।